आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे क्लास एट आप लोग का भूगोल का चैप्टर नंबर आप लोग का इकाई सिक्स है एशिया। एशिया महादेश के अध्याय के सारे question answer को इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देर के वीडियो को। क्वेश्चन है आप लोग का एक नंबर, एशिया के पूरब में है ये प्रशांत महासागर, यूरोप, हिंद महासागर, लाल सागर। तो एशिया के पूरब में प्रशांत महासागर है। कौन नंबर आप लोग का राइट हो जाएगा। दूसरा है संसार की छत कहलाती है तिब्बत का पठार, माउंट एवरेस्ट, पामीर का पठार, यूराल पर्वतमाला। तो संसार की छत तिब्बत का पठार कहलाता है। आगे आप लोग का है एशिया के दक्षिण भाग की जलवायु है शीतोष्ण, उष्ण, मरुस्थलीय, विषुवत रेखीय। तो उष्ण है, ठीक है। एशिया के दक्षिण भाग की जलवायु जो है वह कैसी है? उष्ण है। आप लोग का ख नंबर राइट हो जाएगा। आगे है सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला देश है। तो सर्वाधिक मुस्लिम आबादी वाला देश ईरान है, ठीक है, ईरान, ख नंबर राइट हो जाएगा। आगे आप लोग का है हांगऊ नदी घाटी सभ्यता विकसित हुई है चीन में। कहाँ विकसित हुई है? चीन में। कौन नंबर राइट हो जाएगा। आगे है सही मिलान करें दो नंबर क्वेश्चन। तो रेडियर, रेडियर का ये जो है टुंड्रा प्रदेश का मुख्य पशु है। कोनधारी वृक्ष कहाँ पाए जाते हैं? टैगा वन क्षेत्र में, टैगा में मिला लेना है। ठंडी जलधारा क्यूराइल में मिलाना है। त्योहारों का देश फिलीपींस को कहा जाता है। घास का मैदान स्टेपी, साइबेरिया उत्तरी उत्तर एशिया का देश है, ठीक है। इस प्रकार आप लोग को मिला लेना है। क्वेश्चन नंबर थ्री है आप लोग के सामने, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दे। एक में है एशिया महादेश की चौहद्दी लिखी। एशिया महादेश की चौहद्दी बताना है कि इसकी पूरब में क्या है, इसके पश्चिम में क्या है, उत्तर में क्या है, दक्षिण में क्या है। तो देखिए पूरब आप लोग जानते होंगे दिशा, पूरब होता है या पश्चिम होता है, ऊपर उत्तर होता है, नीचे दक्षिण होता है। तो आप लोग उत्तर में लिखेंगे एशिया के पूरब में प्रशांत महासागर, पश्चिम में यूरोप, उत्तर में आर्कटिक महासागर, दक्षिण में हिंद महासागर है। यही है एशिया की चौहद्दी। तो आप लोग इस प्रकार लिख लीजिएगा। दो नंबर क्वेश्चन है आप लोग का, एशिया को यूरोप से अलग करने वाले प्राकृतिक कारकों के नाम लिखे।
तो लिखेंगे, एशिया को यूरोप से अलग करने वाले प्राकृतिक कारक निम्न हैं: डार्डानेलिस जलसंधि, बास्फोरस जलसंधि, मारमारा सागर, काला सागर, कैस्पियन सागर, यूराल नदी। क्वेश्चन नंबर थ्री है, सभ्यता का पालना एशिया को क्यों कहा जाता है? तो लिखेंगे, दजला फुरात नदी में मेसोपोटामिया की सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता, हांगहो नदी घाटी सभ्यता, ये सभी एशिया महादेश में ही विकसित हुई। इतनी सारी सभ्यता का उत्थान एवं पतन एशिया महादेश में हुआ, इसलिए इसे सभ्यता का पालना कहा जाता है। जो इतनी सारी सभ्यता थी, मेसोपोटामिया, सिंधु घाटी सभ्यता, हांगहो नदी घाटी सभ्यता, सब सभ्यता की जो उत्थान शुरुआत हुई थी और अंत जो हुआ था एशिया महादेश में ही हुआ था, इसलिए इसे सभ्यता का पालना भी कहा जाता है। चार नंबर क्वेश्चन है आप लोग का, एशिया महादेश में कृषि निर्वहन का प्रमुख साधन है कैसे? तो उत्तर लिखेंगे, एशिया महादेश में कृषि निर्वहन का प्रमुख साधन है क्योंकि यहाँ कृषक समाज में परंपरागत कृषि और आधुनिक कृषि के तरीकों को समन्वित रूप से अपनाया है। धान यहाँ की मुख्य फसलें हैं। ठीक है, आगे आप लोग का क्वेश्चन है चार नंबर, यहाँ पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दिए अधिकतम 200 शब्दों में। एक में है एशिया विविधता से भरा प्रदेश है कैसे? उत्तर देखते हैं। लिखेंगे उत्तर में, एशिया महादेश की जलवायु काफी विविधता है। इस महादेश की सर्वाधिक गर्म ठंडा प्रदेश तो पड़ता है, सबसे आर्द्र सबसे शुष्क क्षेत्र भी पाए जाते हैं। इस महादेश का अक्षांशीय एवं देशांतर विस्तार बहुत अधिक है। समुद्र तट से स्थलीय भाग की दूरी काफ़ी है, इसलिए महाद्वीपता स्थिति पाई जाती है। एशिया उत्तरी भाग की जलवायु अत्यधिक ठंडी, रूस स्थित ब्रंखोयांसक का तापमान माइनस नब्बे सेल्सियस तक ताप पहुँच जाता है, ठीक है, डिग्री तक। यहाँ पर है लिखना है फिर आगे, सबसे गर्म प्रदेश मित्रावा कुवैत एशिया में है। उसके बाद ये पूरा लिखना है, ठीक है, ये पूरा लिख देंगे। उसके बाद आगे यहाँ तक टाइफून कहते हैं, यहाँ तक आप लोग को लिख देना है, ठीक है। एक बार आप लोग फिर से देख लीजिए कहाँ से लिखना है आप लोग को। आप लोग को यहाँ से लिखना है यहाँ तक, सिर्फ ये लाइन जो है नहीं लिखना है, ठीक है।
उसके बाद जितना है सारा लिख देना है। क्वेश्चन नंबर दो है आप लोग का, एशिया महादेश की आबादी विशाल है क्यों? उत्तर क्या लिखेंगे? उत्तर में आप लोग लिखेंगे यहाँ पर, एशिया महादेश में सर्वाधिक जनसंख्या पाए जाने के कारण इसे मानव का घर भी कहते हैं। जीवन प्रत्याशा भी एशिया महादेश के जापान में सबसे अधिक पाई जाती है। इस महादेश में विश्व की सर्वाधिक आबादी आती है। पृथ्वी के स्थल भाग का लगभग तैंतीस प्रतिशत हिस्से पर एशिया महादेश का विस्तार है। विश्व की साठ प्रतिशत आबादी यहाँ रहती है। इस प्रकार आप लोग को लिख लेना है उत्तर। क्वेश्चन नंबर थ्री है, एशिया की सांस्कृतिक प्रदेशों के बारे में बताएं। तो उत्तर में क्या लिखेंगे? उत्तर में आप लोग को लिखना है यहाँ पर, विभिन्न धर्मावलंबी दर्शन और संप्रदाय यहाँ की सांस्कृतिक विशेषता है। विश्व की सभी धर्मों उत्पत्ति इस महादेश की धरती से हुई है। हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, बौद्ध मतलब मतलब मतावलंबियों की प्रमुखता है। विश्व की प्राचीन सभ्यताओं का विकास इसी महादेश नदी घाटी में हुआ है। ठीक है, उसके बाद आप लोग को ये पूरा लिख देना है लाइन। इसलिए इसे सब एशिया महादेश को सभ्यता का पालना कहा जाता है। उसके बाद आप लोग को आगे क्या लिखना है, वहाँ तक लिखने के बाद लिखेंगे, इसलिए इस महादेश को कई सांस्कृतिक प्रदेशों में बांटा गया है। उसके बाद पूर्वी एशिया, दक्षिणी एशिया सब में आप लोग को इसके छोटा छोटा इसके बारे में टिप्पणी कर देना है। इसके अंतर्गत चीन, जापान, उत्तर कोरिया, दक्षिण कोरिया जैसे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण देश हैं। ठीक है, ये सब आप लोग को लिख देना है। दक्षिणी एशिया, पश्चिमी एशिया, पूर्वी एशिया, इस सब के बारे में आप लोगों को थोड़ा थोड़ा लिख देना है। बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।